प्यारे बच्चों, छुक छुक रेलगाड़ी को देखकर मज़ा आया। बस स्थानक, बंदरगाह, हवाई अड्डे से होते हुए अब हमें रेल स्थानक पर जाना है। बच्चों, आपको जो दृश्य नज़र आ रहा है वो रेल स्थानक का है। यह थल मार्ग है। रेल स्थानक के अंदर आते ही हमें टिकट घर और आरक्षण का काउंटर दिखाई देता है। रेल में बैठने से पहले ही हमें टिकट निकालना पड़ता है। हम इस टिकट घर से टिकट निकालते हैं। अगर हमें कुछ दिनों के बाद यात्रा करनी है तो आज ही अपना टिकट निकाल कर रेल में अपनी जगह को सुरक्षित कर सकते हैं और यह काम हम आरक्षण इस काउंटर से कर सकते हैं। आज के दौर में हमें टिकट निकालने और आरक्षण के लिए रेल स्थानक जाने की ज़रूरत नहीं है। हम अपने मोबाइल से ही ये दोनों काम कर सकते हैं। रेल स्थानक पर भीड़ नज़र आती है। अनेक यात्री अपने सामान के साथ आ रहे हैं और कुछ यात्री बाहर जा रहे हैं। वहाँ पर एक टिकट चेकर टिकट की जांच कर रहा है ताकि बिना टिकट कोई सफ़र ना करे। वहीं पर एक कुली यात्रियों का सामान सर पर रख कर ले जा रहा है। टिकट घर के सामने हमें रेल स्थानक और यात्रियों की सुरक्षा के लिए मेटल डिटेक्टर द्वार दिखाई देता है। धातु और धातु से जुड़ी चीज़ों, हथियार, विस्फोटक का पता लगाने के लिए मेटल डिटेक्टर का उपयोग होता है। प्लेटफॉर्म पर कई यात्री अपने सामान के साथ बैठे हैं और कुछ यात्री खड़े हैं। यह सभी अपनी रेल के आने का इंतज़ार कर रहे हैं। एक सफाई कर्मी प्लेटफॉर्म पर झाड़ू लगा रहा है। प्लेटफॉर्म पर एक रेल खड़ी है। रेल के पास ही समय दिखाने के लिए घड़ी लगी है। रेल के डिब्बों की स्थिति समझने के लिए डिब्बों के क्रमांक के बोर्ड लगे हैं। एक आदमी खाद्य सामग्री बेच रहा है। लोगों को रेल संबंधी सूचना देने के लिए लाउडस्पीकर लगा है। यह देखकर ऐसा लग रहा है जैसे हमारी रेल का भी अनाउंसमेंट होगा। कई बार चोरों द्वारा सामान की चोरी होती है। ऐसा ना हो और यात्री सावधानी रखें, इसके लिए सूचना दी गई है। अपने सामान का ध्यान रखें। सूचना फलक के पास ही एक कुत्ता खड़ा है। तो यह था रेल स्थानक का वर्णन। प्यारे बच्चों, बस स्थानक, बंदरगाह, हवाई अड्डा, रेल स्थानक यह सार्वजनिक स्थल हैं, यानी सभी लोगों के उपयोग और सुविधा के लिए बनाए गए हैं। इसलिए इन सभी जगहों पर हमें स्वच्छता का ख्याल रखना चाहिए।